कुमार जी सनातन धर्म की कई कथाएं साइंटिफिकली गलत लगती हैं अभी तो बताया था भाया तेरी साइंस बहुत पीछे चल लेगे तोड़ा स्प्रीड बढ़ा धर्म की माने तो चंद्रमा समुद्र मंतन से निकला और अब चंद्रयान तू के समय ऐसी कथाओं पर क्या आपको पता है कि समुद्र का मंथन हुआ समुद्र का मंथन माने देवता उने अर असुरों ने काया इसमें बहुत माल पड़ाय निकाल लेते यह कैसे पता था कि तेल कहां निकलेगा सेटलाइट के बाद से पता चलना शुरू हुआ आज भी बहुत सारा भारत में आईरन और पड़ा हुआ जगे जगया गोल्ड पड़ा हुआ पता नहीं है निकालेंगे जब समुद्र मंथन हुआ तो आप सब को पता है कि चोधे चीजें निकली है पता है आपको विश्ष कामदेनू उच्चेश्रवा नाम का एक घोड़ा एरावत नाम का हाती जोईंद्र ने निकला फिर पारिजात का पेड़ निकला पांच जन्य नामक एक शंक निकला जो भगवान श्रीक्रश्न के पास चला गया और धनवंत्री निकले अम्रित का कलश लेकर पता है सब को चोधे रत निकले आज तक आपने चोधे रत नों सुने होंगे मुझे यह बताईए ऐसे क्यों निकले के पहले विश निकला फिर काम देनों निकली ऐसे भी दोस्ता था पहले काम देनों निकला थी बलकि ज्यादा अच्छा होता पहले शराब निकल दी पीपा के चुट्टी पहले कालकूट विश निकला ये समुद्र मंधन मूलते आपकी आत्मा का मंधन है आत्मा क्या है? परमात्मा यानि की समुद्र और हम कौन है? बूढ़ अगर हमने अपनी आत्मा का मंधन ठीक से कर लिया तो हमारे अंदर से ही ये चोदे रत निकलेंगे पहला अरत्न कालकूट विश यानि की अगर आपने अपनी यात्रा के पत्मे दुनिया का उपहास दुनिया की निन्दाएं इसका विश पी लिया और आगे चले तो यात्रा प्रारंब हो गई पहला रत्ना आपका अपयाश बहुत परेशान करता है निन्दा बहुत दुखी करती है और अब शोशल मीडिया के जमाने में तो निन्दा और प्रशंशा दौनों बहुत तेजी से पहलती है मेरे को अभ्यास है कि मैं कही बार खुद लिखता हूँ फेस्बूक पे कोई लिखना होता है बंबई जा रहा था मैंने कुछ लिखा मेरी आदत है जो मुझे फॉलो करते हैं वो देखते हैं मैं लिखने के बाद तीन-चार बिंदी लगाता हूँ वाक के समाप्त नहीं करता है यानि कि कहता हूँ आगे बढ़ी की बार तो मैंने पांच बिंदी लगाई पांच बिंदी लगी हुई है और पोस्ट होगी आपको आश्चरो कहा है मैं बंबई उतरा तो मैं दस मिनट तक हसता रहा नीचे 2700 कमेंड यही तो विद्वान आदमी की पहचान कुमार जी मन जीत लिया क्या पंच तत्व की व्याख्या करी अप यह करा नही, पंच तत्व की नहीं इससे तो उपर उड़ गए यह पांच घ्यानेंद्रियों के बारे में बात की जा रहे यह कालकूट विश है अपमान का यह जगत की निंदा का विश है अगर आपने इसे जीत लिया पहला रत्न अगला रत्न जो आ रहा है उसे भी आप देखेंगे अगर आपने इसे जीत लिया तो आपको क्या मिलेगा काम धेनू यानि कि आपको प्रतिभा की काम धेनू प्राप्त होगी जब चाहा प्रतिभा का दूद निकाला और जगत को पिला दिया तब आपको प्राप्त हो तीसरी चीज क्या हो गई अब आपको प्रतिभा भी मिल गई तीसरी चीज निकली समुद्र मंतन से उच्चे श्रवा नाम का घोड़ा यानि कि आपने जगत की निंदा से भी खुद को बचा लिया कि लोग क्या कहेंगे और आपने प्रतिभा को भी साध लिया काम देनू की रूप में कि 24 घंटे महनत आप कर सकते हैं तो फिर आपके संकल्पों को ऐसी गती मिलेगी जैसी उच्चे श्रवा नामक पंक जड़े उपे घोड़े कुमाध्यम से मिलती है और अगर आपने संकल्पों को गती ले ली तो चोथी चीज क्या निकली थी आइरावत हाती यानि कि आपकी संगर्षों के ऊपर आपको एक जगे मिल जाएगी कि अब आप उपर बैठ गए हाती की क्या गती है? हाती गाऊं में आता है आपने ऐख वात देखी होगी हमारे गाऊं में आता था आप पता नहीं गाऊं से कितने लोग यहां है हाती जब भी गाउं में आता था सारी महिलाएं दरवाजे पे आ जाते दी गणेज जी गणेज जी आ गए कोई इक ला रहा है कोई कुछ ला रहा है कोई पैसे दे रहा है पूरा गाउं उनके स्वागत के लिए खड़ा हो जाता था एक-एक बालक बच्चा प्रसंड हो जाता था हाती के गाउं में आने से एक ही जीव परिशान होता है कौन? कुत्ता पूरे गाउं के कुत्ते उसके पीचे-पीचे भौकते निकलते है जब भी प्रतिभा का हाती किसी गाउं से निकलता है उसके आकार से टककर न ले पाने वाले कुंठित कुत्ते बहुँखते हैं और आश्चरतनक बात देखो यह कुत्ते आगे नहीं भुँखते यह वीचे बहुखते है इन्हें पता है कि आगे अगर आगे तो यहीं से उस लोग जाओगे जहां की काम ना है यह कुत्तों का स्वभाव है कि प्रतिभा का हाती जब भी जगत की वीथियों से निकलता है तो पूरे गाम के रास्ते भुखते वज़ा वो इस बात से नाराज नहीं कि हाती क्यों आया वो इस बात से नाराज है कि इसको इतना सम्मान क्यों मिल रहा है हमको तो लाथ पड़ती है जिस दर्वाजे दो तुर मार डंडा अरे खाना रखा कुट्ता के दर डंडा मार देना और एक ही है दूसरे वो इस बात के लिए भी भूखते हैं कि हम इतना भूख रहे हैं और फिर भी इसकी चाल पर कोई प्रभाव नी पड़ रहा है उसी मस्तानी चाल से जा रहा है अगर आपके संकल्प को गती मिल गई तो ये हाथी का सुभाव प्राप्त होगा जब भी आपकी प्रतिभा के पीछे कुट्टे भूखे तो परेशानमत होना क्योंकि आज तक किसी भी हाथी को भूखते भूखते पुट्टे अपने गाउं से बार ने के उसी गाउं में रह जाते हैं उनकी इतनी अओकात होती है कि वहीं तक रह जाएं क्योंकि उनकी एक हाथ है उनकी सीमा है कुस देर तक भूखेंगे और मुणने के बाद एक दूसरी तरफ देखेंगे, अच्छा मौका ना, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत संदर, और फिर एक दूसरे को प्रशंशा करते हुए, आकर फिर उसी जुगाड में लग जाएंगे, कि आज शाम खाना कहा हो, हाती अगले गाहों में आध अगर आपने संकल्पों को गती ली, तो एरावत हाती की भाती आपकी यात्रा शुरू हो जाएगी, और कौस्तुब मणी पांचवी चीज है, जो श्री हरी विश्णू के माते पर लगती है, अगर आपने लोगों की जन आकांक्षां को उपर खड़े होकर देखना शुरू कर दिया और कुटों के भॉंकने से बेखबर रहे, तो एक ना एक दिन आपके सिर पर मुकट रखा जाएगा, कौस्तुब मणी रखी जाएगा, एक के बाद एक क्यों निकल नहीं, आगे पीछे क्यों निकल नहीं, इसलिए निकल लें क्योंकि इसका प्रतीक शास्त्र है, और अगर आपको कौस्तुप मड़ी मिल गई, अगर आपने जनता की इच्छाओं को स्विकार कर लिया, जनता ने आपको सम्मान इसने देना शुरू कर दिया, तो फिर आपका जीवन क्या निकला इसके बाद छटे नूमबर पर कल्प वरक्ष, आपका जीवन कल्प यह कैसे बनेगा भारत कुलंग, मैं कहता हूँ, यात्रा चल ले यह अपने आप बनेगा, मुझे नहीं पता कहां से बनेगा, बन जाएगा, लेकिन जब यह सम्म हो जाता है, तो इसके बाद फिर परिक्षा प्रारंब होती है, सात्वी चीज निकलती है, अपसरा, रंभा, रंभा कौन है, रंभा वासना है, अब आपको वासना खीचना प्रारंब करेगी, वासना यानि कि जितना मुझे चाहिए उससे ज्यादा, यानि कि सबका मेरे पास हो, रावन तत्व, सबका मैं खीचनू, सब चीज मेरे पास हो, और अगर आप इससे बाहर निकल आए, तो फिर आपको देवी-लक्षमी अर्तात धन और सामर्थी की उपलब्धी होगी, लक्षमी के आते ही आसुरी प्रवर्ति, आप प्रवर्ति जादा सब से पहले आएगी, यानि कि शराब वारुनी सब से पहले आएगी, दौलत का नशा सब से पहले आए, मैंने कल सुनाया था जो खांदानी रईस हैं वो मिजाद रखते हैं नर्म अपना तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नहीं नहीं है अगर लक्ष्मी जादा आ गई तो फिर असुर प्रवर्ट्टी आएगा वर अगर इस पर कबजा कर लिया तो वारुनी के बाद क्या निकला दस्वे नंबर पर चंद्रमा यानि कि वेवार में शीतलता आ जाएगा मैंने ऐसी बहुत लोगों को देखा है जिनके पास अपरिमित धन है अपरिमित धन हिसाब नहीं है लेकिन ऐसी ऐसी बालकों जैसी शीतलता है उनके आदर और अगर शीतलता आ गई तो इसके बाद क्या निकलेगा प्राजक्ता, पारिजात यानि कि आपके करमों की खुश्वू सब तरफ फैलनी शुरू हो जाएगे और अगर ये फैल गई तो बारवे नंबर पर क्या निकलेगा पांच जन्मिय यानि कि उद्गोष पुरे विश्वू में आपकी कीरती फैल जाएगी कि क्या अदबुत आदमी है और इसके बाद निकलेंगे धनवंतरी अम्रित को लेकर यानि कि एक समय ऐसा आएगा कि आप अपनी इच्छाओं से उपर उठ जाएंगे और आपकी आत्मा में, आपके शरीर में, आपकी जिव्या में, आपके धन में ऐसा हम्रितत्त होगा कि जो दुखी आपके दरवाजे पे आए आपके पास आए, उसका उपचार हो जाए, उसका जीवन सफल हो जाए कि तुम अपने धर्म करंतों को इपड में हो, तुम अपने बुजर्गों के पास बैठ नहीं रए हो तुम अपने व्याक्याकारों में आस्था नहीं रख रहे हो और फिर कहते हो यह प्रश्न मुझे दे कर कि मुझे कैसे मैं कैसे बहुं साय करूं कि चंदरयान उपर पऊंचा हमारी हालत बताए कैसी है तुमारी हमारी मुझे बहुत नो मिले तुमार जी हमारे खर में बड़ा धर्मका सबकोच जी अच्छा जी बहुत अच्छा मंदेर हमाऊ है बना हो आफ रोज पुजा होझा होती है पंडिजी आते है रोजए अच्छा मंदेर में वादा है कि मैं दॉघा बड़ा सुंदर मंदेर लाओcla बीच में विराजमान हैं, बहुत सोद्दा, बड़ी अच्छी लाइटिंग, बड़ा अच्छा एंटीरियर, रात को उनके यहां भोजन था, नौदस बजे भोजन हुआ, दो बच्चे उपर थे, उनको आवाज दे रहे थे, कि नीचे मिलने वो आये ही नी, जब जाने लगा तो बचने की कोशिश कर रहे थे, साड़े ग्यारे बजे, चूकि उनके परिवार की एक बालिका सामने से उतर के आ रही थी, वो जिस अवस्था में थी, और जिन खुश्वों से भरी हुई थी, वो नहीं चाहते थे कि मैं देखूंग, तो फिर कैसे यह बात है, इतना धर म इतनी पूजा है, फिर यह कैसे हो गया भाईया, एक बुडिया का बेटा विदेश चला गया, विद्वा बुडिया का बेटा, नौकरी करने के लिए, उन दिनों टेलिफॉन थे नहीं, एक दो साल तो बुडिया ने बिचारे ने काम चलाया, जब सब पैसा खतम हो गया, त तो तेरी तरफ देखा भी नहीb, नहीं बढ़िया, ऐसा नहीं है, चिठी बेजेता है, ओले पैसे नहीं रेशता है, बोले ना चिठी बेजा है, कुछ रंगीन से कागज में, मैं तो उनने सजा के रखलू कि बच्चे न रखे है, बोले क्या काज है, अंदर गए जाको दे मेर तुम बीग मांगरे उपूरू